जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका Gyan Coaching के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं मनीष उदय कृष्णा और शुरू करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस कर रहे थे पिछले लेक्चर में भी, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए थे, आज भी कुछ इंपॉर्टेंट question ही डिस्कस करेंगे। ऐसे क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं, वो वो question हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ठीक, अच्छा, मैंने आपको बोला था कि दो तीन लेक्चर, चार लेक्चर में ये सब चीज़ें समअप हो जाएंगी, जितने भी इंपॉर्टेंट question है वो कलेक्ट कर लिए जाएंगे। सबको गुड इवनिंग, जितने भी लोग जुड़ गए हैं सबको गुड इवनिंग, और जो नहीं जुड़े वो भी फटाफट जुड़ जाएं। सेशन को आगे बढ़ाते हैं हम लोग। ठीक, चलिए तो फिर चलते हैं अपने पहले question पे। पहला question है आपके लिए, क्या दिया गया है? Pneumatophore occur in plants of sandy soil, saline, marshy soil, desert soil या फिर वाटर। पौधों में पाए जाने वाले न्यूमेटोफोर पाए जाते हैं, मतलब ऐसे पौधे जिनमें न्यूमेटोफोर पाए जाते हैं वो कौन सी मृदा में, कौन सी सॉइल में उगते हैं? सैंडी सॉइल में उगते हैं, सैलाइन या मार्सी सॉइल में उगते हैं, डिजर्ट सॉइल में उगते हैं, वाटर में उगते हैं। क्या है इसका आंसर? फटाफट आंसर करिए। Good evening, good evening Raven Shakya, good evening Sandhya, good evening Aarti, good evening Nadeem, good evening Praveen, good evening Ashran, good evening Anuj Chaturvedi, good evening Rishi Yadav, good evening. Answer आने लगे हैं सब लोगों के। बी आंसर आ रहा है सब लोगों का। अच्छा, बी आंसर आ रहा है। बी क्या है? ए में है सैंडी सॉइल, बी में है सैलाइन मार्सी सॉइल, सी में है डिजर्ट सॉइल और डी में है वाटर, जल में पाए जाते हैं। सबसे पहली बात कि अच्छा, सही आंसर बी है इसका, है ना, सही आंसर बी है। ऐसे पौधे जिनमें न्यूमेटोफोर पाए जाते हैं वो पौधे, वो plants saline and marshy soil में ग्रो करते हैं, है ना। या यूं कहें कि जो plant saline and marshy soil में ग्रो करते हैं उनमें न्यूमेटोफोर्स पाए जाते हैं। दोनों तरीके से बोल सकते हैं। अब बात, मेन मुद्दा ये है कि ये न्यूमेटोफोर है क्या। तो देखो, प्लांट की जो रूट होती है कभी-कभी सांस लेने लगती है, रेस्पायरेशन करने लगती है। ऐसी रूट जो कि रेस्पायरेशन करती है उसको बोलते हैं न्यूमेटोफोर कंटेनिंग रूट। ऐसी रूट जो रेस्पायरेशन करती है, श्वसन करती है, गैसियस एक्सचेंज करती है। ठीक, बात आती है रूट का काम तो ये नहीं है, ये काम तो लीव्स का है। लीव में स्टोमेटा होते हैं, स्टोमेटा के थ्रू सी ओ टू अंदर जाती है, ऑक्सीजन बाहर निकलती है, ये सब काम लीव्स करती हैं। लेकिन अब होता क्या है कि जो सैलाइन या मार्सी सॉइल में उगने वाले प्लांट्स हैं, है ना, उनकी रूट जो है अंदर, अब क्योंकि वो, अ, मार्सी सॉइल है, दलदली सॉइल है, दलदली भूमि है, तो उस भूमि में वाटर कंटेंट ज़्यादा हो जाता है और वाटर जाने की वजह से उस सॉइल के अंदर जो एयर थी वो बाहर निकल गई। अब रूट को सांस लेने के लिए या रेस्पिरेशन करने के लिए एयर नहीं बची है, तो रूट क्या करती है, जमीन से बाहर निकल आती है और उसके ऊपर छोटे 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 पोर पाए जाते हैं और उस पोर से वो गैसियस एक्सचेंज करती है। इसको बोलते हैं न्यूमेटोफोर। और जिन प्लांट्स में ये पाया जाता है वो मुख्यतः सलाइन, सलाइन मतलब जहां पर, अ, साल्ट या लवण बहुत ज़्यादा है और मार्सी यानी दलदली है, ऐसे भूभाग में उगते हैं। ऐसे प्लांट कौन है? दो प्लांट आप जरूर याद रखिएगा, एक है राइजोफोरा, एक है एविसीनिया। दो प्लांट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो प्लांट जरूर याद रखना। और भी हैं एक आध, लेकिन ये दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट। सबसे इंपॉर्टेंट तो राइजोफोरा है, एनसीईआरटी में मेंशन किया हुआ है राइजोफोरा को। ठीक, तो ये दो प्लांट्स भी याद रखिएगा। समझ में आ रही है बातें? Pramod Chauhan good evening, Arpit good evening, सबको गुड इवनिंग। सबका आंसर बी आया है, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट question पर चलते हैं। एसिमिलेटरी या फोटोसिंथेटिक रूट, रूट्स एक कैरेक्टरिस्टिक ऑफ, है ना, परिपाची या फोटोसिंथेटिक जड़ें किसका लक्षण है? ऑप्शन आपको दिया गया है। ऑप्शन में क्या है? ट्रापा एंड टीनोस्पोरा है, टीनियोफिल्लम पोडोस्टेमॉन है, बोथ करेक्ट बता रहा है, नन ऑफ these, है ना। बताइए आप लोग कौन है इसमें सही आंसर बताना चाहते हैं आप लोग तो बताइए फटाफट।
क्या होगा सही आंसर? फर्स्ट question में हमने ऐसी रूट देखा, ऐसी जड़ के बारे में पढ़ा जो कि रेस्पिरेशन कर रही थी। सेकंड question में आपसे ऐसी रूट के बारे में पूछा जा रहा है जो कि फोटोसिंथेसिस करती है, ऐसी रूट जो कि फोटोसिंथेसिस करती है। जनरली रूट का काम क्या होता है? जनरली रूट का काम होता है वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना, है ना, वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करना पहला काम। दूसरा काम होता है, दूसरा वर्क होता है रूट का, प्लांट को सपोर्ट देना, है ना, सपोर्ट, यांत्रिक सहायता, क्योंकि रूट के ही भरोसे प्लांट खड़ा है, है ना, जमीन में रूट के भरोसे ही प्लांट स्टेबल है, तो रूट का काम ये दोनों होता है। इनके अलावा भी रूट कभी-कभी कुछ काम करती है, है ना, जैसे कि अभी पहले question में हम लोगों ने रेस्पिरेशन की बात की, अब दूसरे question में फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण की बात कर रहे हैं। कौन सी रूट है जो कि फोटोसिंथेसिस करती है? आंसर आया किसी का? ए, सी, है ना, किसी का ए आ रहा है, किसी का सी आ रहा है। चलो देखते हैं। ए में ट्रापा है, टीनोस्पोरा है, दो प्लांट है। बी में टीनियोफिलम है और पोडोस्टेमॉन है। सी में बोथ है। क्या इसमें से कोई एक है या बोथ बता रहा है, मतलब ऑप्शन ए ऑप्शन बी दोनों सही है, तो इसका सही आंसर है सी। यानी ये, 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 ये चारों प्लांट जो हैं ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। लिख लेना कहीं पर, लिख लेना, इसको याद कर लेना, ठीक। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में होते हैं, कौन सी रूट रेस्पिरेशन करती है, कौन सी रूट फोटोसिंथेसिस करती है, है ना। ओके, नेक्स्ट question पर चलते हैं। इन अपुंसिया, अपुंसिया मतलब लिखा है यहां पर नागफनी लिखा हुआ है। In Opuntia the function of photosynthesis is carried out by, नागफनी में प्रकाश संश्लेषण का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? नागफनी की बात हो रही है। नागफनी में प्रकाश संश्लेषण कौन करता है? आप कहोगे सर पत्ती करती होगी, है ना, लीफ करती होगी। तो बताओ कौन करता है? लीफ है ऑप्शन में, है ही नहीं। चलो बताओ। आरएम गेमिंग कह रहे हैं ए, अंकित यादव कह रहे हैं सी, आसान ए ही है आरएम गेमिंग। अच्छा सरन, ए cladode, B phylloclade, C phyllode, D bulb. क्या होता है बताओ बताओ बताओ। कुछ लोग ए कह रहे हैं, कुछ लोग बी कह रहे हैं।
ए या बी? ओके, सही आंसर है इसका बी, सही आंसर है बी। अब डिस्कस करते हैं क्या है, क्यों है, कैसे है। अब देखो, अपुंसिया हिंदी में कहते हैं नागफनी। नागफनी एक मरुस्थली पौधा है, डिजर्ट प्लांट है। डिजर्ट प्लांट में पाए जाने वाले जो प्ला-, सॉरी, डिजर्ट सॉइल में पाए जाने वाले जो प्लांट हैं वो जनरली वाटर स्कारसिटी यानी जल की कमी को फेस करते रहते हैं हमेशा। ऐसा नागफनी भी फेस करता है। नागफनी कहता है कि हम इससे लड़ेंगे, है ना। नागफनी क्या कहता है कि हम इसको मैनेज कर लेंगे। नागफनी कहता है कि पानी का लॉस होगा कहाँ से, है ना। नागफनी कहता है पानी का लॉस होगा कहाँ से, है ना। पानी के लॉस को ये रोकना चाहता है। क्यों रोकना चाहता है? क्योंकि सॉइल में पानी बहुत कम है, तो जो जड़ें पानी अवशोषित करके दे रही, अगर वो भी पत्तियों से उड़ जाएगा तो फिर पौधे को लॉस होगा। तो ये अपुंसिया यानी नागफनी कहता है हम पत्ती को ही मॉडिफाई कर देंगे, पानी लॉस वाली झंझट ही खत्म। तो इसने अपनी पत्ती को मॉडिफाई कर दिया कांटों में, ठीक। अपुंसिया यानी नागफनी में जो पत्तियां होती हैं वो कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं, स्पाइंस में, ठीक। अब लेकिन समस्या एक पैदा हो जाती है कि जो लीफ होती है वो फोटोसिंथेसिस करती है। लीफ का काम है फोटोसिंथेसिस करना, प्रकाश संश्लेषण करना। अब लीफ को निपटा दिया इसने, है ना, इसने कांटा, कांटा बना दिया। तो अब बात आती है कि जब लीफ निपट गई तो फिर फोटोसिंथेसिस कौन करेगा, है ना। तो फिर इसके सामने समस्या आती है। तो इसमें जो स्टेम होता है वो स्टेम कहता है कि कोई बात नहीं, कोई इशू नहीं है, हम जो है फ्लैट हो जाएंगे, ग्रीन हो जाएंगे और फोटोसिंथेसिस करेंगे। इस तरीके से नागफनी का जो पौधा होता है इसका स्टेम जो है फ्लैट हो जाता है, ग्रीन हो जाता है और फोटोसिंथेसिस करने लगता है। ऐसा स्टेम जो कि फ्लैट और ग्रीन होकर फोटोसिंथेसिस कर रहा है, that will be known as phylloclade, उसको फिलोक्लैड बोलते हैं। बात समझ में आई? फिलोड क्या है? फिलोड अगर कभी पेटियोल, पेटियोल, पेटियोल अगर फ्लैट हो जाए और ब्रॉड हो जाए, पेटियोल समझते हो, इस तरीके से पौधा है, यहां से पत्ती निकली है, ये जो पार्ट है ये पेटियोल है, पत्ती का ये पेटियोल होता है, ये लैमिना होता है। पत्ती का जो चौड़ा भाग होता है, ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, वो लैमिना बोला जाता है, पर्णफलक बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं? अ, पेटियोल बोलते हैं, पर्णवृंत बोलते हैं। अगर ये पेटियोल ऐसा ना हो के, है ना, ऐसा ना हो कि इतना चौड़ा हो जाए, तो इसको क्या बोलते हैं? फिलोड बोलने लगते हैं। बात आती क्लैडोड क्या है? क्लैडोड भी स्टेम का ही मॉडिफिकेशन है, स्टेम का ही मॉडिफिकेशन है, बट ये नागफनी में नहीं होता है, नागफनी में फिलोक्लैड होता है। बात आती बल्ब क्या है, तो बल्ब जो है नागफनी में नहीं पाया जाता। बल्ब जो है, ये क्या नाम है, ओनियन गार्लिक में पाया जाने वाला स्टेम बोला जाता है।
जी सर बताया था, ओके गुड, आई थिंक समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट चलते हैं। Muramin acid is present in the cell wall of muramic, ये सी होना चाहिए, एन हो गया है, कोई इशू नहीं है। Muramic acid is present in the cell wall of, कह रहा है कि म्यूरामिक एसिड किसकी कोशाभित्ति में पाया जाता है, ठीक बताओ। Option A bacteria, blue green algae, option B green algae, option C yeast, option D Rhizopus. कौन आंसर करेगा? आंसर बताओ, आंसर बताओ। ठीक, पहले तो आप इसी में बता दो, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ये पांच किंगडम है। पहले तो आप इसमें बताओ किसमें सेल वॉल किसकी बनी होती है। संध्या पटेल कह रही bacteria, Ankit Yadav B option, green algae. अच्छा, पहली बात तो ये बताओ Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia में देखो मैं डिस्कस करता हूं। एनिमेलिया में सेल वॉल होती नहीं, तो किसकी बनी है कोई मैटर नहीं है। प्लांट में सेल वॉल होती है, सेलुलोज की बनी होती है। फंजाई में सेल वॉल होती है, काइटिन की बनी होती है। प्रोटिस्टा में किसी में होती किसी में नहीं होती, हम बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करते हैं। मोनेरा में होती है और यहां पर बनी होती है किसकी, पेप्टाइडोग्लाइकॉन की, पेप्टाइडोग्लाइकॉन की मोनेरा में बनी होती है। मोनेरा के जितने भी ऑर्गेनिज्म है उनकी सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है। क्या ऐसा कुछ पूछ रहा है? ऐसा तो कुछ पूछ ही नहीं रहा वो। Muramic acid is present in the cell wall of, वो पूछ रहा है म्यूरामिक एसिड किसमें प्रेजेंट होता है। क्या किसी को चमक रहा है कुछ? संध्या पटेल कह रही मोनेरा में पाया जाता है, पेप्टाइडोग्लाइकॉन का बना होता है। पेप्टाइडोग्लाइकॉन नहीं पूछ रहा है वो, वो पूछ रहा है म्यूरामिक एसिड। चलो नहीं बताओगे <laughs> चलो हम बता रहे हैं। इधर देखो, ये जो पेप्टाइडोग्लाइकॉन होता है ये दो वर्ड में बंट सकता है, जरा ध्यान से देखो तो एक होता है पेप्टाइड, एक होता है ग्लाइकॉन।
ठीक, पेप्टाइड मतलब chain of amino acid. Peptide का मतलब क्या होता है? एमिनो एसिड बार बार जुड़ जाए तो पेप्टाइड चेन बनती है। ग्लाइकॉन का मतलब क्या होता है? ग्लूकोज से रिलेटेड या कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड। ठीक, अब देखो पेप्टाइडोग्लाइकान दो चीजों से मिलकर बना है, एक तो पेप्टाइड यानी एमिनो एसिड से, एक तो ग्लाइकॉन यानी कार्बोहाइड्रेट से। कौन सा कार्बोहाइड्रेट है? दो कार्बोहाइड्रेट हैं, एक को बोलते हैं नाग, एक को बोलते हैं नाम। एक को नाग, एक को नाम। नाग का मतलब होता है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, नाम का मतलब होता है एन एसिटाइल म्यूरेमिक एसिड। अब आ गया म्यूरेमिक एसिड, जरा ध्यान से देखो, म्यूरेमिक एसिड मिला, ए ए ए, बहुत सही, सही आंसर आ रहा है आप लोगों का। तो देखो जो मोनेरा किंगडम के ऑर्गेनिज्म है, ध्यान से समझ लेना, यहां पर तीन चार टाइप से question आता है, बहुत ध्यान से समझो, चाहे यूजी हो चाहे पीजी हो, सब लोग। मोनेरा किंगडम के जो भी ऑर्गेनिज्म हैं उनकी सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकान की बनी होती है। एक तो सीधे सीधे यही पूछता है, ऑप्शन में कभी पेप्टाइडोग्लाइकान मिलेगा, कर लिया, बड़ी अच्छी बात है। कभी कभी अब यहां पर देखो पेप्टाइडोग्लाइकान का जिक्र ही नहीं है, यहां पर कहां पहुंच गया, म्यूरेमिक एसिड पर पहुंच गया। तो पेप्टाइडोग्लाइकान दो चीजों से बना होता है, एक पेप्टाइड का बना होता है, एक ग्लाइकॉन यानी कार्बोहाइड्रेट का बना होता है। कार्बोहाइड्रेट में इसमें दो कार्बोहाइड्रेट होते हैं, N acetyl glucosamine, N acetyl muramic acid. कभी आपसे एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन पूछेगा कि एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन किसकी सेल वॉल में पाया जाता है, कभी आपसे एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड पूछेगा किसकी सेल वॉल में पाया जाता है, कभी आपसे पेप्टाइडोग्लाइकान पूछेगा। बात समझ रहे हो? तो ये तीनों में से कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। और ये पाया जाता है मोनेरा में, और मोनेरा के ऑर्गेनिज्म होते हैं बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया मतलब ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल, ये दो लोग इसके मेंबर होते हैं। तो अब सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? A option. क्या इतना समझ में आया आज आप लोगों को? बताओ फटाक से। Sandhya Patel, N acetyl muramic acid, बहुत बढ़िया, समझ में आया कुछ कि नहीं? तो तैयार रहिएगा, कुछ भी पूछा जा सकता है। और ये, ये मान के चलो, ये तो कहीं ना कहीं आपको है ना, जो भी तीन चार एग्जाम अगर आप दे रहे हो, icar और, अ, क्या नाम है, cuet, upcatet और ये एमपी या बिहार सब मिला के, तो एक दो जगह तो मिल ही जाएगा ये question. ये समझ लो छपा है question ये वाला, है ना। चार पांच एग्जाम अगर दे रहे हो, एक दो एग्जाम में ना मिले तो आके मुझसे मिलना।
चलो नेक्स्ट question पर चलते हैं। Bacterial ribosomes are called. Bacteria के जो राइबोसोम होते हैं उनको क्या कहा जाता है? ऑटोसोम कहा जाता है, डिक्टियोसोम कहा जाता है, सेंट्रोसोम कहा जाता है, पॉलीराइबोसोम कहा जा सकता है। क्या कहा जाता है बताओ, बताओ बताओ फटाफट। देखो बैक्टीरिया के जो राइबोसोम्स होते हैं, पहली बात तो राइबोसोम क्या होता है पता है? राइबोसोम होता है protein factory of the cell. Ribosome को कहा जाता है protein factory of the cell. Ribosome वो सेल ऑर्गेनेल है जो प्रोटीन की सिंथेसिस करता है सेल के अंदर, इसलिए राइबोसोम को बोलते हैं protein factory of the cell. Ribosome कुछ ऐसा होता है, ऐसा कुछ इस टाइप का राइबोसोम होता है। राइबोसोम दो यूनिट का बना होता है, ये छोटी यूनिट है इसको बोलते हैं स्मॉल सब यूनिट, ये बड़ी यूनिट है इसको बोलते हैं लार्ज सब यूनिट। अच्छा, ये एक मेम्ब्रेन लेस सेल ऑर्गेनेल है, इसके चारों तरफ मेम्ब्रेन नहीं होती है, ठीक। ओके, सी आंसर आ रहा है, ए आ रहा है, सी आ रहा है, अच्छा ए और सी, ठीक है, देखते हैं। तो ये होता है राइबोसोम। राइबोसोम क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस करता है। इसका एक ही काम है, प्रोटीन सिंथेसिस करना। सेल के अंदर बैठा रहता है, लेकिन इसको करना क्या होता है? प्रोटीन बनाने के लिए कैसे बनेगी ये, ये इसको पता है, क्या बनेगी ये इसको नहीं पता, क्या बनाना है ये इसको नहीं पता है। क्या बनाना है उसके लिए एम आर एन ए आता है, है ना। एम आर एन ए कहता है तुम टेंशन ना लो, हम बताएँगे क्या बनाना है, है ना। एम आर एन ए आता है, इससे जुड़ जाता है इस तरीके से। कहता है हम जो कह रहे हैं वो करो, तुम्हें करना आता है, हमें बताना आता है, है ना। एम आर एन ए कहता है हम बताएँगे, तुम प्रोटीन बनाओ। बात समझ में आई। राइबोसोम कहता ठीक है। अब राइबोसोम कहता है कि लेकिन प्रोटीन बनाने के लिए अमीनो एसिड चाहिए, वो कहाँ मिलेगा? तो फिर टी आर एन ए आता है, टी आर एन ए आता है। टी आर एन ए कहता है कि कोई इशू नहीं है, हम जो है एमिनो एसिड को लाएँगे आपके पास, आप बनाइए बेझिझक। बात समझ रहे हो? जैसे घर में होता है कोई आदमी आ, कोई काम कर रहा होता है। एक आदमी जैसे खाना वाना बनाने वाले लोग होते हैं, एक आदमी बनाता है, एक आदमी रहता है वो गाइड करता है, ये करो वो करो, प्याज डालो तो ऐसे करो तो ऐसे करो। एक आदमी होता है मार्केट से <coughs> सॉरी मार्केट से सामान लाने के लिए। तो ऐसा ही काम यहाँ पर है। राइबोसोम करता है हम बना लेते हैं, लेकिन क्या बनाना हमें नहीं पता। एमआरएनए कहता है हम बताएँगे क्या बनाना है। टीआरएनए कहता है हम अमीनो एसिड लेकर आएँगे, तुम प्रोटीन बनाओ। फिलहाल एमआरएनए से राइबोसोम जुड़ता है, ये हमारे काम की बात है। इस तरीके से एमआरएनए होता है, इस तरीके से राइबोसोम उस पर जुड़ते हैं बैक्टीरिया के अंदर। क्योंकि एक एमआरएनए पर बहुत सारे राइबोसोम जुड़ जाते हैं। भाई एक राइबोसोम प्रोटीन बनाता है तो देखा देखी में दूसरे भी चले आते हैं कि हम भी बनाएँगे प्रोटीन, है ना, सब एक पर जुड़ जाते हैं। तो बन क्या जाता है? पॉलीराइबोसोम। क्या बन जाता है? पॉलीराइबोसोम। पॉली मतलब बहुत सारे राइबोसोम एक जगह इकट्ठा हो गए हैं। सही ऑप्शन है डी। समझ में आ रहा है? Shubham Raj D option, <coughs> sorry, बाकी सब लोग सी ऑप्शन पर पड़े हैं। सी ऑप्शन नहीं है। सेंट्रोसोम कैसे हो जाएगा? राइबोसोम को सेंट्रोसोम कहोगे? सेंट्रोसोम क्या है? सेंट्रोसोम तो एक सेल ऑर्गेनेल है खुद। सेंट्रोसोम सेल डिवीजन कराता है। डिक्टियोसोम ये तो गोल्जी बॉडी को कहते हैं डिक्टियोसोम। ऑटोसोम ये तो क्रोमोसोम को कहते हैं। बचा क्या? पॉलीराइबोसोम। नेक्स्ट question पर चलते हैं। The cloaca in frog is a common chamber for the urinary tract, reproductive tract and कह रहे हैं फ्रॉग में, फ्रॉग, फ्रॉग है ये, मतलब मेढक की बात हो रही है। फ्रॉग मतलब मेढक। फ्रॉग में क्लोएका मूत्रपथ, प्रजनन पथ और किसके लिए एक आम कक्ष है। एक्चुअली में फ्रॉग में एक ओपनिंग होती है जिसको बोलते हैं क्लोएका। एक ओपनिंग होती है जिसको बोलते हैं क्लोएका। और क्लोएका एक ऐसी ओपनिंग है जहाँ पर कहा गया यूरिन, उसका यूरिनरी ट्रैक्ट यानी यूरिन वाला ट्रैक्ट आकर खुलता है, उसका रिप्रोडक्शन वाला ट्रैक्ट आकर खुलता है, साथ ही साथ उसका एलिमेंट्री कैनाल, एलिमेंट्री कैनाल समझ रहे हो, डाइजेशन वाला ट्रैक्ट आकर खुलता है। तो तीन चीजें आकर खुलती हैं, दो इसने दिया है, एक पूछा है, एलिमेंट्री कैनाल पूछा है, सही ऑप्शन ए हो जाएगा। क्लोएका, क्लोएका बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। एनिमल किंगडम की अगर बात करें तो वहाँ पर क्लोएका बड़ा इंपॉर्टेंट रखता है। बार बार पूछा जाता है कि क्लोएका किसमें है किसमें नहीं है, है ना। एम्फीबिया वाले जो भी लोग हैं उनमें क्लोएका देखने को मिलता है। ओके, नेक्स्ट question पर आते हैं। The law of limiting factor for photosynthesis was initiated by, प्रकाश संश्लेषण के लिए सीमा कारक का सिद्धांत दिया, किसने दिया? चार ऑप्शन आपके साथ दिए गए हैं, है ना, चार ऑप्शंस हैं। एक है ब्लैकमैन, दूसरा है हिल, तीसरा है रूबेन, चौथा है कैमन। बताओ किसने दिया था? आंसर किसी का नहीं आ रहा है, क्या बात है, कहाँ गए सब लोग? आंसर करो फटाफट। फोटोसिंथेसिस में जो लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर है वो किसने दिया? ब्लैकमैन ने दिया, हिल ने दिया, रूबेन ने दिया या कैमन ने दिया? तो देखो, पहली बात तो लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर क्या है? लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर में यह बताया जाता है कि जब किसी केमिकल रिएक्शन को, जब किसी केमिकल रिएक्शन को, जब किसी केमिकल रिएक्शन को एक से ज्यादा फैक्टर इफेक्ट करने लगते हैं, limiting factor, law of limiting factor क्या बताता है कि जब किसी केमिकल रिएक्शन को एक से ज्यादा फैक्टर्स अफेक्ट करने लगते हैं तब वो रिएक्शन, उस रिएक्शन का जो रेट है कितनी तेजी से होगी या कितना धीमा होगी वो इस पर डिसाइड होगा, उस फैक्टर पर डिसाइड होगा जो फैक्टर सबसे कम अमाउंट में है। बात समझ रहे हो? ये चीज इसमें बोली गई। इसमें क्या बोला गया कि किसी भी केमिकल रिएक्शन को अगर एक से ज्यादा फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं तो वो रिएक्शन उस फैक्टर पर निर्भर करेगी जो सबसे कम होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे आपको चाय बनानी है, तो चाय के लिए चाहिए पानी, दूध, चाय पत्ती, चीनी, ये चार चीज चाहिए। या पानी छोड़ दो, दूध, चीनी, चाय पत्ती, ये तीन चीजें चाहिए। अब कितनी ज्यादा आप चाय बना सकते हो वो तीन चीजों पर निर्भर है, है ना। एक तो चाय पत्ती, एक तो चीनी, एक तो दूध, तीन चीजों पर डिपेंड है वो। अब कितनी चाय बन सकती है वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि कौन सबसे कम है। कैसे, है ना। जैसे चीनी एक ही चम्मच है तो एक बाल्टी चाय आप नहीं बना सकते हो। चाय पत्ती आपके पास कितना हो, दूध कितना हो, जब चीनी जो है एक ही चम्मच है तो एक चम्मच के हिसाब से ही आप चाय बना सकते हो। यानी चाय पत्ती, चीनी कम थी तो उसने डिसाइड किया कि कैसे, आ, कितनी ज्यादा चाय बनाई जा सकती है, मतलब जो सबसे कम था उसके हिसाब से चीजें चली। तो ऐसे ही रिएक्शन में भी होता है। एक रिएक्शन में जब एक से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं तो फिर वो रिएक्शन डिसाइड होती है सबसे कम वाले फैक्टर के द्वारा। इसी को बोलते हैं लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर। जैसे फोटोसिंथेसिस में ही फोटोसिंथेसिस को लाइट भी इफेक्ट करती है, टेम्परेचर भी इफेक्ट करता है, वाटर भी इफेक्ट करता है, CO2 कॉन्सेंट्रेशन भी इफेक्ट करता है। तो इतने सारे लोग जब इफेक्ट करने लगते हैं फोटोसिंथेसिस को, तो अब रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस डिसाइड होगी उससे जो सबसे कम अमाउंट में है। मान लो लाइट खूब है, टेम्परेचर खूब है और वाटर खूब है, लेकिन CO2 नहीं है, तो फिर रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस ढंग से नहीं हो पाएगी। मान लो अब की बार CO2 भी है, टेम्परेचर भी खूब है, वाटर भी खूब है, लेकिन वा-, अ, क्या नाम है, लाइट बहुत कम है, तो फिर रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस घट जाएगी। तो जो सबसे कम होगा वो डिसाइड करेगा। ये है लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर और इसे दिया था ब्लैकमैन नाम के साइंटिस्ट ने। Law of limiting factor Blackman ने दिया था। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following is initiating step in photosynthesis? इनमें से कौन सा स्टेप है जो फोटोसिंथेसिस में इनिशिएटिंग है, फोटोसिंथेसिस को इनिशिएट करने वाला स्टेप है, है ना, स्टार्ट करने वाला। पहला ऑप्शन है एटीपी फॉर्मेशन, दूसरा है ग्लूकोज फॉर्मेशन, तीसरा है फोटोलिसिस ऑफ वाटर, चौथा है activation of chlorophyll by sunlight. क्या पता है आप लोगों को? ठीक है, देखते हैं। देखो, फोटोसिंथेसिस का जो इनिशिएटिंग स्टेप है जिससे फोटोसिंथेसिस शुरू होती है वो है एक्टिवेशन, है ना, D option, activation of chlorophyll by sunlight. देखो, सनलाइट जब गिरती है लीफ पर तो लीफ के अंदर क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो एक्टिवेट होते हैं, एक्टिवेट होकर इलेक्ट्रॉन निकालते हैं, फिर उस इलेक्ट्रॉन से आगे एटीपी का निर्माण होता है। तो एटीपी का निर्माण तो बाद में हुआ, एक्टिवेशन, एक्टिवेशन ऑफ क्या नाम है, क्लोरोफिल मॉलिक्यूल पहले हुआ, पहले क्लोरोफिल मॉलिक्यूल का एक्टिवेशन होगा, फिर ये निकालेंगे क्या, इलेक्ट्रॉन। इन इलेक्ट्रॉन के निकलने के बाद जब इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे तो फिर होगा ग्लूकोज फॉर्मेशन और सॉरी फिर होगा एटीपी फॉर्मेशन, एटीपी फॉर्मेशन होगा। फिर जो है वो जो इलेक्ट्रॉन चला गया उसको पूरा करने के लिए फोटोलिसिस ऑफ वाटर होगा, है ना, और लास्ट में एकदम डार्क रिएक्शन चलेगी, फिर जाके ग्लूकोज का फॉर्मेशन होगा। तो ग्लूकोज फॉर्मेशन तो लास्ट स्टेप है, फोटोलिसिस ऑफ वाटर बीच में होता है, एटीपी फॉर्मेशन बीच में होता है, एकदम स्टार्टिंग में कौन हो रहा है, activation of chlorophyll molecule by sunlight. ठीक, ओके, नेक्स्ट question पर आते हैं। question नंबर 9 है, non essential elements in plant is. पौधे में अनावश्यक तत्व है बेरियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम। आपसे पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा है जो कि पौधे में अनावश्यक है, बिना काम का है, बताओ। यस सर, ओके। देखो अभी तक जो है हमारी अर्थ पर लगभग 118 एलिमेंट खोजे जा चुके हैं, ठीक, 118 एलिमेंट खोजे जा चुके हैं। तो बात आती है क्या 118 के 118 हमारे प्लांट्स में पाए जाते हैं? जी नहीं, नहीं पाए जाते हैं। उनमें से 118 में से जो एलिमेंट प्लांट में देखे गए हैं उनकी संख्या लगभग 60 या उससे कुछ ज्यादा है। बात समझ में आई? तो मतलब उन 118 में से केवल 60 या उससे थोड़ा ज्यादा एलिमेंट प्लांट्स में देखने को मिलते हैं। बात आती है कि ये जो 60 के 60 एलिमेंट देखने को मिले हैं, क्या सब के सब प्लांट में जरूरी हैं? बिल्कुल नहीं। ये देखने को मिलते हैं, प्लांट में पाए जाते हैं, लेकिन सब जरूरी नहीं है, सब आवश्यक नहीं है, सब इसेंशियल नहीं है। तो बात आती है कितने लोग इसेंशियल हैं? इसेंशियल हैं 17 लोग, 17 एलिमेंट हैं जो इसेंशियल हैं, है ना। इन इसेंशियल एलिमेंट्स में कुछ हैं जो प्लांट को ज्यादा अमाउंट में चाहिए, उनको बोलते हैं मैक्रो, उनको बोलते हैं मैक्रो एलिमेंट्स। कुछ को कम अमाउंट में चाहिए होता है, उनको बोलते हैं माइक्रो एलिमेंट्स, ठीक। कुछ ज्यादा अमाउंट में चाहिए होते हैं उनको मैक्रो बोलते हैं, कुछ कम अमाउंट में चाहिए होते हैं उनको माइक्रो बोलते हैं। ए ऑप्शन आ रहा है, वेरी गुड। चलो अब बात आती है मैक्रो कौन है, माइक्रो कौन है। तो मैक्रो को इस तरीके से याद कर सकते हो, कौन सा पी के का मग। कौन में सी एच ओ एन, ये चार लोग आते हैं। सा मतलब सल्फर, पी मतलब फास्फोरस, के मतलब पोटेशियम, का मतलब कैल्शियम, मग मतलब मैग्नीशियम। ये है मैक्रो। ये कौन है? मैक्रो। नौ लोग। कौन सा पीके का मग, कौन मतलब सी एच ओ एन, सा मतलब सल्फर, पी मतलब पी मतलब फास्फोरस, के मतलब पोटेशियम, का मतलब कैल्शियम, मग मतलब मैग्नीशियम। इस तरीके से याद कर सकते हो। ये तो हुए सत्रह इसेंशियल एलिमेंट्स में से नौ एलिमेंट जो कि मैक्रो हैं, यानी ज्यादा अमाउंट में चाहिए होते हैं और प्लांट के लिए इसेंशियल हैं। माइक्रो भी होते हैं जो कि इसेंशियल है लेकिन कम अमाउंट में चाहिए होते हैं। माइक्रो को कैसे याद रखते हैं? यहाँ आएगा नहीं, इधर से इधर लिखते हैं। इसमें आता है बोरिंग जिंदगी, चिल करो, मन मारो नहीं, फेंको और जोड़ दो आगे, फेंको। आयरन, बोरान, जेडन, चिल मतलब सीएल मतलब कैल्शियम, सॉरी क्लोरीन, करो, कॉपर, मैग्नीज, मॉलिब्डेनम, निकिल। इस तरीके से गाने से याद कर सकते हो। फेंको बोरिंग जिंदगी, चिल करो, मन मारो नहीं, है ना। मतलब कोई आदमी उदास है, दूसरा आदमी समझा रहा है, इस तरीके से याद कर सकते हो। अंकित यादव, मन मारो ना चल करो, फेंको बोरिंग जिंदगी। अरे वाह, <clears throat> गुड। इस तरीके से हम लोग माइक्रो को भी याद कर सकते हैं। अगर आपके पास फार्मूला है तो ठीक है, नहीं है तो ये लिख लेना, इससे याद कर लेना। कुल मिला के ये सत्रह हैं जो इसेंशियल हैं, है ना। मैंने आपको बताया कि एक सौ अठारह खोजे जा चुके हैं, एक सौ अठारह में से केवल साठ या उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा प्लांट्स में देखने को मिलते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा देखने को मिलते हैं उसमें से भी सब जरूरी नहीं है। केवल सत्रह लोग हैं जो इसेंशियल की कैटेगरी में आते हैं, उसमें नौ हैं जो मैक्रो हैं और आठ हैं जो माइक्रो हैं। नौ ये लिखे हुए हैं मैक्रो, आठ ये माइक्रो। अब इसमें से देखो, इसमें से जो नहीं है वही नॉन इसेंशियल है, तो आई थिंक बेरियम सही हो जाएगा। ठीक, गुड। चलो आगे चलते हैं।
नेक्स्ट question पर चलते हैं। Technique of growing plant without soil in nutrient solution is called, है ना, बिना मृदा के पौधों को उगाने की वह विधि जिसमें खनिज लवणों का विलयन रहता है कहलाती है, है ना। अच्छा, कह रहे हैं कि प्लांट को बिना सॉइल के ग्रो कराओ न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन में, तो उस टेक्निक को क्या बोला जाता है? देखो, उस टेक्निक को बोलते हैं, कहाँ है, हाइड्रोपोनिक्स। उसको बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स। जूलियस वॉन सैच नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने पहली बार बताया कि प्लांट जो है सॉइल पर केवल न्यूट्रिएंट के लिए डिपेंडेंट है, है ना। सॉइल में बहुत सारे न्यूट्रिएंट है जिस, जिसके लिए प्लांट जो है सॉइल पर डिपेंडेंट है। बाकी अगर उसको न्यूट्रिएंट बाहर से मिल जाए तो उसको सॉइल से कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने क्या किया, एक बाल्टी लिया, उसमें सारे न्यूट्रिएंट व्यूट्रिएंट डाल दिए, पानी डाल दिया, न्यूट्रिएंट डाल दिए, उसमें पौधा लटका दिया और उन्होंने देखा पौधा प्रॉपर ग्रो कर रहा है। वहाँ से ये बात प्रूफ हुई। वहीं से उन्होंने हाइड्रोपोनिक्स की टेक्निक जनरेट की। उन्होंने कहा कि सॉइल की जरूरत ही नहीं है, वाटर लो, वाटर में न्यूट्रिएंट्स डालो जो भी पौधे के लिए इसेंशियल है। ये सत्रह के हमने अभी जो पीछे देखे हम लोगों ने, वो सत्रह न्यूट्रिएंट डाल दो और पौधे को ग्रो कराओ, पौधा ग्रो हो जाएगा। इस टेक्निक को बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स और ये दिया था जूलियस वॉन सैच ने। नेक्स्ट question पर चलते हैं। Osmosis is the diffusion of, osmosis किसका डिफ्यूजन है? Osmosis is the diffusion of, osmosis किसका डिफ्यूजन है बताओ। परासरण में विसरण होता है। question कुछ समझ में ही नहीं आएगा आप लोगों को, है ना, अगर आएगा तो अच्छी बात है। Osmosis is the diffusion of, आप कहोगे डिफ्यूजन अलग है, ऑस्मोसिस अलग है। ऑस्मोसिस किसका डिफ्यूजन है ये क्यों पूछ रहा है? तो ये सही पूछ रहा है, मैं बताता हूं। डिफ्यूजन का मतलब होता है हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाना। किसका, वो लिक्विड हो चाहे वो गैस हो, डिफ्यूजन बोलेंगे। समझ में आ रही बात? अब अगर स्पेशली वाटर जो है, वाटर जो है हाई टू लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाए तो उसको बोलते हैं ऑस्मोसिस। उसको क्या बोलते हैं? ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस क्या है? डिफ्यूजन ऑफ वाटर है। बात समझ रहे हो? ऑस्मोसिस क्या है? एक स्पेशल केस है डिफ्यूजन का जिसमें हम लोग सिर्फ वाटर के मूवमेंट को देखते हैं। डिफ्यूजन क्या है? किसी का भी मूवमेंट, चाहे वो सॉलिड का हो, चाहे लिक्विड का हो, चाहे गैस का हो, चाहे इन तीनों के आयन हो, चाहे इन तीनों के मॉलिक्यूल हो, अपने हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाएँ तो उसको क्या बोलते हैं?
डिफ्यूजन बोलते हैं। बात समझ में आई? ओके। लेकिन अगर वाटर का मूवमेंट हो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो की तरफ तो फिर ऑस्मोसिस कहलाता है। समझ में आ रही बात? D option, D option, solute and solvent का गलत। जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं, अंकित यादव लो से हाई, लो से हाई तब होगा जब सॉल्यूशन की बात की जाएगी। लो सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन से हाई सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन की तरफ वाटर जाएगा, है ना। लेकिन वाटर का अपना कॉन्सेंट्रेशन देखा जाए तो अपने हाई टू लो जाएगा। दोनों बातें एक ही हैं, है ना। देखो जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में अगर वाटर ज्यादा है तो मतलब उसका कॉन्सेंट्रेशन कम है, है ना। दो सॉल्यूशन बना लेते हैं, है ना। इसमें वाटर ज्यादा बना दें, कैसे? इसमें ज्यादा वाटर बना देते हैं, इतना वाटर है, इसमें थोड़ा सा वाटर है। अब मैंने कहा कि अपने हाई कॉन्सेंट्रेशन से वाटर लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाएगा, आप कह रहे हो कि नहीं लो सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन से हाई जाएगा। दोनों एक ही बात है। जहां पर वाटर ज्यादा है वहां सॉल्यूशन कंसंट्रेशन लो हो जाएगी, जहां पर वाटर कम है वहां सॉल्यूशन कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाएगी। तो दोनों एक ही बात को प्रदर्शित करते हैं। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। डीपीडी इज इक्वल टू, बताओ, बार बार पूछा जाने वाला question, plant physiology first chapter, UG PG दोनों लोगों से। डीपीडी बराबर, किसी का आंसर नहीं आ रहा है, पढ़ लिख रहे नहीं हो तुम लोग, हैं? चलो, डीपीडी बराबर होता है ओपी माइनस टीपी। डीपीडी बराबर ओपी माइनस टीपी, जहां पर टीपी होता है टर्गर प्रेशर, ओपी होता है ऑस्मोटिक प्रेशर, डीपीडी होता है diffusion pressure deficit, diffusion pressure deficit, OP osmotic pressure, TP turgor pressure. OP में से टीपी घटा दो तो डीपीडी आ जाता है। इसको बोलते हैं डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट। मैं अपनी भाषा में कहता हूं इसको समझ लो प्यास, कोशिका की प्यास। डीपीडी जितना ज्यादा कोशिका की प्यास उतनी ज्यादा, पानी खींचने की टेंडेंसी उतनी ज्यादा। डीपीडी जितना कम कोशिका की प्यास उतनी कम, पानी खींचने की टेंडेंसी उतनी कम। प्यास से अगर समझोगे तो ज्यादा समझ में आता है। मैं अपनी भाषा में कहता हूं इसको प्यास समझ लो, ठीक। आ, अगर साइंटिफिक लैंग्वेज में पढ़ो तो डीपीडी यानी डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट। आगे चलते हैं। Red tide is caused by, red tide किसके द्वारा कॉज होता है? ऑप्शन आपके सामने है।
एक है प्लाज्मोडियम, एक है यूग्लीना, एक है गोनियोलैक्स, एक है all of the, all of these, मानी यानी ऊपर के सारे। रेड टाइड, बात आती है रेड टाइड होता क्या है, है ना। रेड टाइड देखो, सी में, समुद्र में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं, है ना, जो कि बहुत तेजी से ग्रो करते हैं और वाटर के कलर को अपने कलर में कन्वर्ट कर देते हैं। समझ पा रहे हो? जैसे इसका सिंपल एग्जांपल आपने देखा होगा, बरसात के समय में तालाब का पानी साफ रहता है, मतलब गंदा रहता है बट व्हाइट कलर में ज्यादा रहता है, लेकिन वही पानी कुछ दिन तक जब स्थिर रहता है तो धीरे-धीरे वो पानी हरा हो जाता है। बात समझ में आई? अब हरा कहाँ से हो गया? किसी ने कलर थोड़ी डाल दिया। हरा इसलिए हो गया क्योंकि उसमें एल्गी बहुत ज्यादा ग्रो हो गए, तो उन्होंने अपने हिसाब से उसका कलर ग्रीन अपीयर कर दिया। इसी तरीके से समुद्र में एक ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है गोनियोलैक्स, है ना, गोनियोलैक्स। ये जो है बहुत तेजी से ग्रो करता है और क्योंकि ये रेड कलर का होता है इसलिए वहां का जो भी वाटर है उसको रेड अपीयर कराता है, लाल कलर देता है, इसको बोलते हैं रेड टाइड। कौन सा ऑप्शन आ रहा है आपका? डी, बी, डी, ए सब आ रहा है ना। काई लग जाती है सर, हाँ वो तालाब में काई लग जाती है, काई मतलब एल्गी ही होता है, शैवाल ही होता है, है ना। अच्छा, तो रेड टाइड किसके द्वारा काज होता है? गोनियोलैक्स के द्वारा, है ना। नेक्स्ट question पर चलते हैं। Agar agar is obtained from, agar agar किससे ऑब्टेन होता है? चलो बताओ। एगर एगर एक सबस्टांस है, आपसे पूछ रहा है एगर एगर किससे प्राप्त होता है, है ना, बताओ। जिग्रेटिना या जिलिडियम या ग्रेसिलेरिया या ऑल ऑफ द एबव। है किसी के पास आंसर? सी आंसर Gracilaria. Ankit Shukla C, Shubham Raj C, अच्छा अनुज गुप्ता सी, बहुत सही। देखो सी तो सही है बट मतलब सी गलत नहीं है, बट इसका आंसर है ऑल ऑफ द एबव, है ना, इसका आंसर है all of the above. Actually में ग्रेसिलेरिया, जिलिडियम और जिग्रेटिना। ठीक, ये तीनों से ही एगर एगर प्राप्त होता है। ये दोनों तो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया से एगर एगर निकाला जाता है। ये एक और एक्स्ट्रा है, इसको भी जानते रहना। तो इन तीनों से एगर एगर निकाला जाता है। बात आती एगर एगर क्या है। एगर एगर एक, अ, सबस्टांस है जिसको हम लोग लैब में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रो कराने के लिए यूज करते हैं। बात समझ में आई? बायोटेक्नोलॉजी वगैरह पढ़ोगे तो वहां पर एगर एगर ज्यादा देखने को मिलेगा आपको। बात समझ में आ रही है? Okay, all of the above इसका आंसर था। नेक्स्ट पर चलते हैं। बॉटेनिकल स्नेक्स आर वनस्पतिक सर्प हैं। इसमें से किसको वनस्पतिक सर्प बोला जाता है? ऑप्शन नंबर ए में क्या है? ऑप्शन नंबर ए में है एल्गी, बी में है फंजाई, सी में है ब्रायोफाइट और डी में है टेरिडोफाइट। कौन है इसका सही आंसर? किसको वनस्पतिक सर्प बोलते हैं? आंसर आया सी, डी, डी, ऑल। अच्छा, पिछला आंसर कर रहे हो, ओके। देखो प्लांट किंगडम में अगर जाएं तो प्लांट किंगडम, पहली बात तो दुनिया में जितने ऑर्गेनिज्म हैं सबको पांच किंगडम में बांटा गया है, उसी में एक किंगडम है प्लांट किंगडम। अगर प्लांट किंगडम में देखें तो प्लांट किंगडम की बात करें तो प्लांट किंगडम में कितने पार्ट होते हैं? सबसे पहला पार्ट होता है एल्गी, फिर दूसरा पार्ट होता है ब्रायोफाइट, फिर तीसरा पार्ट होता है टेरिडोफाइट, चौथा पार्ट होता है जिम्नोस्पर्म और लास्ट पार्ट होता है एंजियोस्पर्म, जिसमें डाइकॉट और मोनोकॉट प्लांट आते हैं। सिर्फ डाइकॉट और मोनोकॉट ही प्लांट नहीं होते, उनसे पहले जिम्नोस्पर्म, उससे पहले टेरिडोफाइट, उससे पहले ब्रायोफाइट, उससे पहले एल्गी, ये सब भी प्लांट हैं। एल्गी यानी शैवाल, इसको भी प्लांट की कैटेगरी में ही रखा जाता है। आपसे पूछ रहा है कि फंजाई तो काट ही दो, ये तो प्लांट किंगडम का है ही नहीं, है ना, ये तो है फंजाई मतलब किंगडम ही अलग है। तो एल्गी, ब्रायो, टेरिडो, इन तीनों में से किसको क्या बोलते हैं? बॉटेनिकल स्नेक बोलते हैं। आपसे पूछ रहा है, आंसर आया किसी का? ए, सी, डी, बी सब है ना, सब कर डालो। इधर देखो, ये जो ब्रायोफाइट हैं, नहीं, जो टेरिडोफाइट हैं, इनको बोलते हैं बॉटेनिकल स्नेक, वनस्पतिक सर्प, या इन्हीं को बोलते हैं रेप्टाइल्स ऑफ प्लांट किंगडम, पादप जगत के सरीसृप। क्यों ऐसा? क्योंकि ये ऐसे प्लांट होते हैं जो रेंग रेंग कर चलते हैं। बात समझ में आई? इनकी ग्रोथ कैसे होती है? रेंग रेंग कर होती है। समझ पा रहे हो? तो इनको बोलते हैं रेप्टाइल ऑफ प्लांट किंगडम या स्नेक ऑफ प्लांट किंगडम या बॉटेनिकल स्नेक्स। समझ पा रहे हो?
ओके, एक यहीं बगल में है ब्रायोफाइटा, इसको क्या बोलते हैं? ब्रायोफाइटा को बोलते हैं amphibia of plant kingdom, plant जगत का उभयचर, प्लांट जगत का उभयचर। बात समझ रहे हो? ये दो चीजें याद रखना कि ब्रायोफाइट को, ब्रायोफाइट को एम्फीबिया ऑफ प्लांट किंगडम यानी प्लांट जगत का, पादप जगत का उभयचर, और उसको सरीसृप कहते हैं। नेक्स्ट question पर चलते हैं। Naked seeds of gymnosperm means for absence of which of the following. कह रहे हैं जिम्नोस्पर्म में नेक्ड सीड होते हैं, इसका मतलब क्या चीज एब्सेंट होती है? Seed coat, integument, embryo, none of these. बताओ क्या एब्सेंट होता है जिससे सीड जो है नेक्ड, नेक्ड मतलब नंगा, नेक्ड मतलब नंगा, जो ऊपर से कवर ना हो, है ना। तो सीड कोट नहीं होता है, या इंटेगुमेंट नहीं होते, या एम्ब्रियो नहीं होते, या नन ऑफ these. Shubhanshu राज कह रहे हैं ये समझ में नहीं आया, क्या समझ में नहीं आया? question बताओ कौन सा, क्या question नहीं समझ में आया या कुछ और नहीं समझ में आया तो फिर बताएं। फिलहाल हाँ, फिर वही पांच की, अ, पार्ट की बात करते हैं। Algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. Plant में ये पांच कैटेगरीज हैं। इनमें भी सीड पाया जाता है, एंजियोस्पर्म में भी सीड पाया जाता है, जिम्नोस्पर्म में भी सीड पाया जाता है। बाकी इन तीनों में सीड पाया ही नहीं जाता है। बात समझ में आई? इन सब में सीड नहीं होता है। जिम्नोस्पर्म में सीड होता है, एंजियोस्पर्म में सीड होता है। जिम्नोस्पर्म में जो सीड होता है वो होता है सीड, उसका सीड क्या होता है? नेक्ड होता है, है ना, अनावृत, जो ऊपर से आवृत ना हो, अनावृत बीजी। ये होते हैं आवृत बीजी, यानी ये नेक्ड नहीं होते, यानी ऊपर से कवर होते हैं। कौन इसके ऊपर से कवर करता है? आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का? ए, डी, सुधांशु राज कह रहे हैं इसके अगला वाला, शुभम राज, सॉरी शुभम राज कह रहे हैं इसके अगला वाला। अच्छा, इससे पहले वाला question नहीं समझ में आया, रुको अभी देखते हैं क्या नहीं समझ में आया, फिलहाल ये कर लो।
फटाफट कर लेते हैं। देखो सीड जो होता है वो जब फ्रूट के अंदर बंद होता है तो कहते हैं कि सीड कवर है। ऐसा एंजियोस्पर्म में देखने को मिलता है, सीड के ऊपर फ्रूट होता है। जिम्नोस्पर्म में सीड के ऊपर फ्रूट नहीं होता है। बात समझ में आई? तो ऐसे सीड जिनके ऊपर फ्रूट नहीं है वो बोलते हैं नेक्ड सीड। बात समझ में आई? अच्छा, तो फ्रूट तो इस ऑप्शन में है नहीं, सीड कोट, इंटेगुमेंट, एम्ब्रियो ये सब पूछ रहा है, तो नन ऑफ दीज लगा दो, है ना। फ्रूट ये पूछ रहा है ना, naked seed of gymnosperm mean for absence of which of the following. हाँ, इसमें से कौन सा एब्सेंट है? तो सीड कोट से कोई मतलब नहीं, इंटेगुमेंट से मतलब नहीं, एम्ब्रियो से मतलब नहीं, फ्रूट से मतलब है। जिसमें फ्रूट नहीं होगा वो सीड नेक्ड हो जाएगा। ओके, पिछला question नहीं समझ में आया, बॉटनिकल स्नेक्स। अरे यार, जो टेरिडोफाइट होते हैं वो ऐसे प्लांट होते हैं जैसे लौकी कद्दू का प्लांट होता है, थोड़ा सा घूम घाम के चलता है, वैसे टेरिडोफाइट ऐसे प्लांट हैं जो थोड़ा सा टेढ़े मेढ़े चलते हैं, रेंग कर चलने वाले प्लांट्स हैं टेरिडोफाइट। इसलिए टेरिडोफाइट ग्रुप को क्या बोलते हैं कि ये पादप जगत का सरीसृप है। सरीसृप एनिमल जगत में होते हैं, प्ला-, अ, जंतु जगत में होते हैं, और सरीसृप जैसे सांप वगैरह क्या होते हैं, रेंग कर चलते हैं। इसीलिए टेरिडोफाइट को ये उपाधि दी गई है कि तुम जो है प्लांट किंगडम के सरीसृप हो, है ना। ब्रायोफाइट को एम्फीबिया बोलते हैं, उभयचर बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? उभयचर का काम क्या है? उभयचर का जीवन चक्र दो जगहों पर कंप्लीट होता है, एक तो वाटर में, एक तो सॉइल में, है ना। दोनों जगहों पर मिला कर ही वो अपना, आ, लाइफ साइकिल कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसलिए ब्रायोफाइटा भी ऐसे ही है, ये उगते तो जमीन पर हैं लेकिन जनन जो है पानी से करते हैं, तो इनकी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए दोनों चीजें चाहिए, इसलिए इसको एम्फीबिया बोल देते हैं, वहां से सिमिलैरिटी रखने के कारण। समझ में आया? ओके, नेक्स्ट पर चलते हैं। 17 number question, mammary glands are modified. Mammary gland स्तन ग्रंथियां जो होती हैं वो किसका मॉडिफिकेशन है? तो सीधे सीधे इसको याद रखना, स्वेट ग्लैंड्स। मैमरी ग्लैंड किसकी मॉडिफिकेशन है? स्वेट मतलब, अ, स्वेट वाली ग्रंथियों का मॉडिफिकेशन है। बार बार पूछा जाने वाला question है, पता ही होगा आपको, है ना। नेक्स्ट question पर चलते हैं, 18 number, the main function of ligament is. Ligament का मुख्य काम क्या है, प्रमुख कार्य क्या है? Joining of two bone, joining of muscle, joining of muscle to bone, joining of muscle to nerve, है ना। जूलॉजी का question है बट इंपॉर्टेंट question है, आता रहता है। पूछ रहा है आपसे लिगामेंट किसको जोड़ते हैं, तो याद रखना ब ब ली, बबली। बबली मतलब बोन, एक से बोन हो गया, दूसरे से भी बोन हो गया, और तीसरे से ली से मतलब लीगामेंट। बोन को बोन से कौन जोड़ता है? लीगामेंट जोड़ते हैं। बोन को बोन से कौन जोड़ता है? लीगामेंट जोड़ता है। समझ पा रहे हो? तो लीगामेंट का काम क्या है? कहां गया लीगामेंट, है ना? लीगामेंट का काम क्या है? ज्वाइनिंग ऑफ टू बोन्स, ये सही हो जाएगा, है ना। बोन को बोन से जोड़ने का काम करता है ligament. Shubham Raj A option, very good. ठीक, नेक्स्ट question पर चलते हैं। Planktons are organism which float on water surface, are free swimmer, are deep sea form, are burrowing form, है ना। ये बिल में रहते हैं, गहरे समुद्र में पाए जाते हैं, स्वतंत्र रूप से तैरते हैं, सतह पर तैरते हैं। प्लैंकटॉन्स क्या होते हैं? प्लैंकटॉन्स वो लोग होते हैं जो पानी पर बिना ऊर्जा खर्च किए तैरते हैं। जैसे पानी में एक लकड़ी डाल दो वो भी तैरेगी, पानी में मछली है वो भी तैरती है, लेकिन दोनों के तैरने में अंतर है। लकड़ी अपने मन से नहीं तैरती है, लकड़ी बस उसमें पड़ी है, लकड़ी को पानी जिधर ले जाएगा लकड़ी उधर चली जाएगी, लेकिन मछली जो है अपने मन से तैरती है, वो एक्टिव स्विमर है, है ना। ये जो प्लैंकटॉन होते हैं वो ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो पानी में ऐसे ही पड़े हैं, पानी जिधर उनको बहा कर ले जाएगा वो उधर चले जाएंगे। तो ये क्या है? फ्री स्विमर है, है ना, स्वतंत्र रूप से फ्री होकर तैरते हैं। बात समझ पा रहे हो? ओके, नेक्स्ट question पर चलते हैं। मलेरियल पैरासाइट्स इज, मलेरिया का पैरासाइट है पॉलीजेनेटिक, डाइजेनेटिक, मोनोजेनेटिक, मोनोमॉर्फिक। आपसे पूछ रहा है मलेरिया का पैरासाइट जो होता है वो कैसा है। ठीक, पहली बात मलेरिया का पैरासाइट कौन होता है? B answer, B answer, B answer, very good. Malarial parasite is, पता है आप लोगों को मलेरियल पैरासाइट क्या है? पॉलीजेनेटिक होता है, ये आंसर आ रहा है। चलो देखो मलेरियल पैरासाइट क्या है। मलेरियल पैरासाइट का नाम है प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम क्या है? मलेरियल पैरासाइट है, मलेरिया को उत्पन्न करने वाला पैरासाइट है। ठीक, अब ये देखो कोई भी पैरासाइट जो होता है वो या तो ए-, अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए एक ऑर्गेनिज्म के अंदर रहता है, या तो दो ऑर्गेनिज्म के अंदर रहता है, या तीन ऑर्गेनिज्म के अंदर रहता है, है ना। उस आधार पर उसको कहते हैं, अगर उसको एक ऑर्गेनिज्म की जरूरत है, एक होस्ट की जरूरत है तो मोनोजेनेटिक कहते हैं, दो की जरूरत है तो डाइजेनेटिक कहते हैं, उससे ज्यादा की जरूरत है तो पॉलीजेनेटिक कहते हैं। तो मलेरिया का जो पैरासाइट होता है जिसका नाम है प्लाज्मोडियम, वो डाइजेनेटिक होता है क्योंकि उसको दो लोगों की जरूरत होती है, एक मॉस्क्यूटो को, एक ह्यूमंस को, है ना। दो लोगों की जरूरत होती है अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए। बात समझ पा रहे हो? आधी लाइफ साइकिल वो मॉस्किटो में कंप्लीट करता है, आधी लाइफ साइकिल ह्यूमन में कंप्लीट करता है, है ना। तो इसलिए जब मॉस्किटो हम लोगों को बाइट करता है, काटता है, तो उसके अंदर के प्लाज्मोडियम हमारे ब्लड में आ जाते हैं। समझ पा रहे हो? कहाँ गया? डाइजेनेटिक, सही आंसर ये है। आगे चलते हैं। ओके, हो गया। ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, इंपॉर्टेंट है, लिख लो। निर्भय वर्मा, ठीक है। किसका कितना सही हुआ अगर किसी ने काउंट किया हो तो बताओ। चलो क्लोज करते हैं आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। हो सकता है question के साथ, हो सकता है किसी लेक्चर के साथ मिले। आज के लिए इतना ही होता है। Thank you so much.